Good evening friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने Income Tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है MARUTI INSURANCE BROKING PVT LTD versus Deputy Commissioner of Income Tax. ये केस 12 अप्रैल 2021 को डिसाइड किया गया और ये केस 435 ITR page number 34 पे रिपोर्ट हुआ। Matter honourable Delhi High Court ने डिसाइड किया। ये केस Assessment Year 12-13 से रिलेटेड है और ये केस section 37 पे है। केस बहुत इंटरेस्टिंग है। इस केस में Assessee जो है वो उसने एक इंश्योरेंस ब्रोकिंग का काम शुरू किया। कंपनी 24 नवंबर 2010 को इनकॉर्पोरेट की गई और कंपनी ने इंश्योरेंस रेगुलेटरी अथॉरिटी के अंदर लाइसेंस अप्लाई किया 1 दिसंबर 2010 को। लाइसेंस मिलने में टाइम लगा और कंपनी को जो लाइसेंस मिला वो 2 फरवरी 2012 को मिला। इस केस में Assessee ने जो अपनी पहली रिटर्न फाइल की थी वो 2011-12 Assessment Year की फाइल की, जिसके अंदर Assessee ने सत्तावन हज़ार रुपये का लॉस क्लेम किया। उसके बाद Assessee ने अपने, जैसा कि उसने इंश्योरेंस के लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था, उसके बाद उसने 29 ब्रांच, अ, लोकेशंस पर अपना ऑफिस ओपन किया, एम्प्लॉयज़ को हायर किया, लीज एग्रीमेंट्स किए, रेंट के ऊपर ऑफिसेस खोले और इन सब चीज़ों पे जो खर्चा हुआ और जो Assessee ने अपनी रिटर्न फाइल करी Assessment Year 12-13 की, वो लॉस के अंदर दो करोड़ अठहत्तर लाख रुपए की रिटर्न जो है लॉस की फाइल करी। Assessment Year 12-13 का सेक्शन 143 सब सेक्शन 3 के अंदर केस रीओपन हुआ और असेसमेंट की गई, जिसको असेसिंग ऑफिसर साहब ने ये कह के सारे खर्चे को डिसअलाउ कर दिया कि Assessee ने अपना अभी business कमेंस नहीं किया है, क्योंकि 2 फरवरी 2012 को ही उसको लाइसेंस मिला है, तो उससे पहले का जितना भी खर्चा है वो प्री ऑपरेटिव एक्सपेंडिचर होना चाहिए और उसको कैपिटलाइज करना चाहिए और उसको business एक्सपेंडिचर के बतौर क्लेम नहीं किया जाना चाहिए। ये तर्क देते हुए एओ साहब ने उस खर्चे को डिसअलाउ कर दिया। मैटर सीआईटी अपील के पास गया। सीआईटी अपील ने भी Assessee की बात नहीं मानी और Assessee को दिल्ली आईटीएटी जाना पड़ा। दिल्ली आईटीएटी ने भी असेसिंग ऑफिसर साहब के और सीआईटी अपील साहब के फैसले को स्टेटस क्यू रखते हुए Assessee को रिलीफ नहीं दिया। मैटर Delhi High Cout में गया और Delhi High Cout ने Assessee के फेवर में डिसीजन दिया। Delhi High Cout ने एक नए फैक्ट को, एक नए लॉ के पॉइंट को इसमें बताया और ये कहा कि सेटिंग अप ऑफ business और commencement of business में फ़र्क होता है। Assessee ने अपना business जो है वो सेटअप तो उसी दिन कर लिया था जिस दिन Assessee ने अपनी कंपनी को इनकॉर्पोरेट कर लिया था। तो सेटिंग अप ऑफ business से लेकर के commencement of the business तक जो खर्चे होते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि हर सिचुएशन में वो कैपिटलाइज किए जाएं। इस केस में Assessee ने लाइसेंस के लिए कंपनी बनते ही अप्लाई कर दिया था, सारे business ऑपरेशंस की तैयारी कर ली थी, 29 लोकेशंस पे अपने ऑफिसेज को ओपन कर लिया था, लीज एग्रीमेंट्स कर लिए थे। खाली जो Assessee जो है वो इसलिए अपनी पहली इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं बेच पा रहा था क्योंकि Assessee को इंश्योरेंस रेगुलेटरी अथॉरिटी से लाइसेंस नहीं मिला था। तो इस केस में Delhi High Court ने ये डिसीजन दिया कि ऐसी परिस्थितियों में जहाँ पे Assessee ने अपना business सेटअप कर लिया होता है और business को कमेंस करने की सारी तैयारी कर ली होती है, तो उस केस में उसके इस पीरियड के खर्चे को सेटिंग अप ऑफ के सेटिंग अप से लेकर के commencement of the business के सारे खर्चों को प्री ऑपरेटिव मान के कैपिटलाइज नहीं किया जाना चाहिए और उनको business एक्सपेंडिचर के बतौर जो है वो अलाउ किया जाना चाहिए। Assessee को काफ़ी लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी फ्रेंड्स। एओ ने डिसअलाउ किया, सीआईटी अपील ने डिसअलाउ किया, आईटीएटी ने डिसअलाउ किया। कई बार ऐसी सिचुएशन के अंदर Assessee जो है वो हताश हो जाता है, लेकिन यदि हमारा लॉ का पॉइंट ठीक है और हम अपनी बात पे सही हैं और हम अपने फैक्ट्स को ठीक तरीके से प्रेजेंट कर पाएँ तो हम ऊंचे लेवल पे जाकर भी अपनी बात को क्लेम कर सकते हैं। तो इस केस में Delhi High Court ने बहुत अच्छा फैसला दिया जो कि Assessee के फेवर में था और बड़ा ही लॉफुली और फैक्ट्स को अप्रिशिएट करते हुए आ, सारी चीज़ों को अपना फैसला दिया। एक बार मैं फिर दोबारा केस का नाम रिपीट कर रहा हूँ। केस का नाम है MARUTI INSURANCE BROKING PVT LTD versus Deputy Commissioner of Income Tax, और ये केस 12 April 2021 को डिसाइड किया गया और मैटर 435 ITR page number 34 पे रिपोर्ट हुआ और Delhi High Court ने ये फैसला दिया। फ्रेंड्स, हमारी ये कोशिश रहती है कि केस की डेलिब्रेशन के दौरान हम सारे फैक्ट्स को और लॉ पॉइंट को बहुत एक छोटी सी समरी में आपके सामने बताएं। कई बार क्योंकि पूरे केस को 5 मिनट में समराइज़ करने में हो सकता है कि हम फैक्ट्स के साथ थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, तो उसके लिए आप हम पूरा केस का जजमेंट भी जो है यहाँ पे लगाते हैं। तो आप कोई भी इस केस को अपने केस में यूज़ करने से पहले पूरे केस के जजमेंट को पढ़ें ताकि जो है आप पूरी तरीके से केस के फैक्ट्स के साथ परिचित हो पाएँ। Thank you friends, thank you.